अगर आपने अपने जानू को किसी भी वज़े से छोड़ दिया तो क्या होगा? एक बापर से रिपीट कर दो इस को अगर आपने अपने जानू को किसी भी वज़े से छोड़ दिया तो क्या होगा? यह है कोशन आप से लिए बने रहे हैं इस वीडियो में क्यूंकि इस वीडियो में आपको इस कोशन का एंसर देखने हम लेगा? दोस्तों अगर आपको किसी भी कुशन पर वीडियो चाहिए तो आप मुझे अपना कुशन दे सकती हूँ अगर कुछ आए अच्छा लगा तो वीडियो जरूर लिके आएंगे चलिए बढ़ते हैं आगे लेट से स्टार्ट देखते हैं आप चूज करने के लिए क्या है? पर चूजिन के लिए यहां पर वाज रखे गए हैं तो चलिए बढ़ते ही आगे और आपको इनमे से किसी एक बभी को चूज करना होगा तो ध्यान से दिखकर किसी एक बभी को चूज कर लीजी तो टरफ फाइब वाज है आई होप आपने अपने बॉया चुन लिया होगा पट्टे एंसे की तरफ यहाँ पे होने लगी है लोडीन आपको कुछ समय का वेट करना होगा जिसने भी चूज किया इस बॉय को सबसे पहले इसका इंसल दिखेंगे वो थोड़ी दिन तो परिशान जाएंगे फिर समल जाएंगे चलिए इसे के साथ बढ़ते हैं आगी लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी पर किस्प्सक्राइब क्या है तो आल वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए और शेयर करना चाहें तो दोस्तों को सब्सक्राइब कर सकते हैं आपके मर्जी करेंगे खाना पीना भी छोड़ सकते हैं चलिए इसे के साथ बढ़ते हैं आगी जिसने भी चूज किया इस बढ़ते हैं वो अपनी किस्मत की गलती देकर आगे बढ़ जाएंगी लेकिन आगे बढ़ने मों उनको टाइम लगतीगा किस्मत की गलती मतलब किस्मत का दोष्ट की किस्मत सइह नहीं है इसलिए ठीक है आपनी मिलियोने समझ रहे हो ना एंसर जिसने भी चूज किया है इस बढ़ते हैं अगली बढ़ते हैं पर वो आपको पानी के लिए जी जान लगा देगे इसे किसार बढ़ते हैं आगी अगली बॉय के तरब जिससे वे चूज़ किया इस बॉय को एंसर भी कियाते हैं एंसर भी वो आपके खुशे चाहेंगे लेकिन मन में आपको मतलवी ज़रूर बोलेंगे मतलवी यानु सल्फिस इंसा उठी किया अब दी जी जाजएद, भाई भाई, टी किया, गुटनाइट